नमस्कार साथियों आज एक बार फीट से हम आपके बीच इंग्लिश ग्रामर का एक अगला टॉपिक लेकर उपस्तित हैं और इसमें हम एक्टिव और पैसिव वोइस को लेकर चल रहे थे एक्टिव और पैसिव और इसमें एक्टिव और पैस्व में आज हम नो बात करेंगे पास्ट एंस की कि और अगर देखें पास्ट ट्रेंन्स में तो पास्टेंस के कर चार पार्ट होते हैं पहला है चार दूसरा है पास्ट ऐंडर शुत करते हैं तीसरा पास्ट पर्फेक्ट और चोथा है पास्ट पर्फेक्ट कंटिनिवस और अगर बात करें तो इसमें पास्ट पर्फेक्ट का एक्ट्व से पैस्व बनता है पास्ट कंटिनिवस का भी एक्ट्व से पैस्व बनता है लेकिन पास्ट पर्फेक्ट का भी बनता है यह चोथा पार्ट है पास्ट पर्फेक्ट कंटिनिवस इसका एक्ट्व से पैस्व नहीं बनता है तो आज हम पहला देखते हैं सबसे पहले Simple Past यानि Past Indefinite का पास्ट Indefinite का इसका Active से । बनता है और देख लेते हैं कि इसके क्या-क्या Rules हैं Past Indefinite का देखे हैं हम तो सबसे पहले बात करते हैं इसका Active Voice कैसा होगा यानि जो sentence हमें दिया होगा उसका structure क्या होगा जो sentence दिया होगा उसका formula होगा कुछ इस तरह से subject plus verb का second form object और other words दिये होंगे यानि past indefinite का जो शुरुवाती sentence होगा उसका structure होगा subject plus verb का second form object और other words और इसे जब हम passive में change करेंगे तो सबसे पहले हम लिखेंगे object जैसा कि हम जानते हैं कि passive voice में object को पहल आते हैं object plus इसके साथ helping verb के रूप में was या word लगेगा और verb का third form use होगा plus other words plus by और last में लिखते हम subject तो यह है structure past indefinite tense का structure है active voice जो होगा यह simple sentence के हम बात कर रहे हैं sentence हमारा simple होगा उस समय ऐसा होता है subject plus वह आपका second form object other words दिया होगा जब passive में change करेंगे तो object पहले लाएंगे object plus was work इसमें से कोई एक plus her form of other words by और last में लिखते हैं subject चले कुछ इस sentence देख लेते हैं जैसे राधा के राधा कंपोजड़ पोएम इस sentence को देखिए राधा कंपोजड़ पोएम हम कह सकते हैं कि यह past indefinite में है क्योंकि यह वह अपका second form लगा हुआ है और इसे हम passive में change करेंगे तो object a poem पहले लाएंगे a poem was composed third form भी वही होगा composed by राधा ठीक है राधा composed poem का बनेगा a poem was composed by राधा एक और sentence देख देते हैं जैसे the teacher the teacher completed completed the course the teacher completed the course अगर हम इसका passive बनाएं तो object है the course पहले लाएंगे the course was singular है इसके साथ was लगेगा completed the course was completed by the teacher by the teacher ठीक है तो इस तरह सम्देख सकते हैं कि राधा composed a poem इस sentence का पैसी बनेगा a poem was composed by राधा the teacher completed the course का बनेगा the course was completed by the teacher आगे देखते हैं इसके कुछ और sentence बना लेते हैं जैसे he helped us एक sentence है he helped us क्या बनेगा us को लाएंगे तो हो जाएगा we we were helped by him we were helped by him एक और sentence देखते हैं जैसे दे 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 प्लेड आ मैच क्या बनेगा इसका पैसी बनेगा a match पहने लाएंगे a match was played played by them देखा हो जाएगा them a match was played by them एक और देखते हैं जैसे she taught me geography यह सब्सक्राइब देखिए she taught me geography क्या बनेगा sorry यह है me she taught me geography इसको बनाएंगे हम मी को subject बनाते हैं तो क्या हो जाएगा आई हो जाएगा आई वाज टाट जाएगरफी तू मी बाई हर इस तरह से आपने देखा यह कुछ तीन सर्टे देखा he helped us का बना we were helped by him they played a match बना a match was played by them she taught me geography का बना i was taught geography by her यह को बनेगा geography was taught to me by her चलते हैं इसका नेगेटिव देख लिते हैं अगर सेंटेश नेगेटिव आता है पास्ट इंडेफिनिट का अगर सेंटेश नेगेटिव होता है नेटिव में क्या होगा पास्स इंडिफरेंट उसमें इसमें नेटिव होता है जो एक्टिव होगा उसमें होगा सब्जेक्ट प्लस डिद नॉट दिया रहता है दिड नॉट और वाप का first form object और other words दिया होगा इसको हम passive में change करेंगे तो passive का formula होता है सबसे पहले आप लिखेंगे object plus was were के बाद आप लगाएंगे not then third form of other words by और last में लगेगा subject जैसे कुछ example देख लिते हैं जैसे he did not help me इसका अगर हम passive बनाएं तो क्या बनेगा he did not help me me object लाएंगे तो क्या हो जाएगा I was not help का third form चाहिए helped by he का him हो जाएगा है ना बना I was not helped by him एक और sentence दिख लेते हैं जैसे the doctor did not treat him the doctor did not treat him तो him object लाएंगे तो हो जाएगा he he was not treated he was not treated by the doctor he was not treated by the doctor आई हम फिर से देख लेते हैं negative में subject plus did not वह का first from object other words दिया रहेगा जब इस एम passive में change करेंगे तो सबसे पहले लाएंगे object was war के बाद not लगाएंगे बाकी सब तो वही फॉर्मूला जैसे he did not help me me को subject बनाएंगे I I was not helped by him the doctor did not treat him him object है तो इसे हम subject बनाएंगे तो ही हो जाएगा he was not treated by the doctor अगर हम सेंटेस इंट्रोगेटिव की बात करें पास्ट इंडेफिट खाएंगे इंट्रोगेटिव और नेगेटिव इंट्रोगेटिव और नेगेटिव में क्या होता है कि अगर हम एक्टिव की बात करें जो सेंटेस का structure होगा डबलू एचोड पहले हो सकता है नहीं तो डीट पहले होगा फिर होगा subject नेगेटिव भी है तो not होगा वह आपका first form object और other words दिया रहेगा लास्ट में लगाते हैं question mark यह हमारे sentence का structure होगा अगर यह इसे passive में change करते हैं तो formula है कि passive भी डबलू इचोड से start होगा लेकिन object के हिसाफ से लगेगा was या were तो लगाएंगे was या were देन लिखेंगे object और अगर not भी है तो लगा दिए नहीं तो आपका अथावर फॉर्म लिखिए प्लस other words प्लस by और लास्ट में आएगा subject question mark तू रहेगा ही रहेगा जैसे आँ वाई डिड राम प्ले चेस देखें बहुत simple sentence लिया है वाई डिड राम प्लेचेस इसमें नहीं है तो डब्ली इस वाट से start है लिखती जिए वाई अब दिग नहीं लिखेंगे चेस के इसाब से वाउज बर लगाएंगे इसके साथ वाउज लगेगा वाई वाई वाउज छेस प्ले का third form चाहिए प्लेड बाई राम question mark है ना बना वाई वाई वाउज चेस प्लेड बाई राम है ना कुछ और इंट्रोगेटर देख लेते हैं जैसे who did help you यह देखिए अगला sentence है जो sentence who से start हो हमने चर्चा किया था उसे by whom से बनाते हैं by whom were you helped question mark by whom were you helped एक और sentence देख लेते हैं जैसे why did the peon not ring the bell ring the bell question mark इससे क्या बनेगा डबलो एच वर्ट से start है तो पैस्व भी डबलो एच वर्ट से बनेगा वाई वाई वाज अब्जेक्ट है दबल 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 नॉट और रिंग का थर्ड फॉर्म क्या चाहिए रंग हो जाएगा वाई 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 वाज दबल नॉट रंग बाई दब्यून प्यूशन मार्क फिर से देख लेते हैं वाई डिड दब्यून नॉट रिंग दबल इसका पैस्व बनेगा वाई और दबल अब्जेक्ट उसकी साफ से वाज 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 दबल नॉट रंग बाई दब्यून चलिए तो यह था पास्ट इंडेपनिट अब हम बात करेंगे पास्ट कंटिनुवस का अगर हम द सिंपल सेंटेंज का स्ट्रक्श्य कुछ इस तरह से होता है एक्ट्यू का कि सब्जेक्ट दिया होगा प्लस साथ में होगा वाज या वर्ब और फिर वर्ब का आई एंजी फॉर्म और अब्जेक्ट और अदर वोर्ट दिया होता है जब इसे हम पैस्व में चेंज करते हैं पैस्व को फॉर्मूला होता है सबसे पहले हम लिखते हैं और अब्जेक्ट के बाद लिखते हैं अफकोर्स वाज वर्ब तो लिखा ही जाएगा इसके साथ लिखते हैं बी इए देन थर्ड फॉर्म फॉर्म फॉर्ब प्लस अदर वोर्ड प्लस बाई और लास्ट में होता है सब्जेक्ट यह है स्टक्चर जैसे माल यह एक सेंटेंस है अब मोहन लोहन वाज रिडिंग और नौविल इसका हम पैस्वी बनाएं तो क्या बनेगा मोहन वोज रिडिंग और नौवल अनौवल उससे हम लाएंगे तो पहले हो जाएगा और नौविल इसके साथ लगेगा वॉज फिर लगाएंगे बी इन तो क्या और नौवल सिंगुलर है इसके साथ लगेगा वॉज है विइंग क्या इन जी था तो बीइंग लगा दिये फिर वर्प का थर फॉर्म चाहिए रेड बाइंग और नौवल वोज रिडिंग और नौवल का बना और नौवल वाज बीड़ बाई बोहन ठीक है अगर हम इ अगर सेंटेंस नेगेटिव होता है नकरात्मक होने पर क्या होता है एक्टिव में होगा सब्जेक्ट प्लस वॉर्ज वर्प्लस नौट होगा देन आएंजी फॉर्म फो ओब्जेक्ट और अदर वोर्ड्स दिया रहेगा अब इसे आप अगर मान लिजे इसे आप पैस्व में चेंज करते हैं तो अब्जेट पहले लाएंगे साथ में आप लिखेंगे वॉर्ज वर्प इसके बाद लगाएंगे नॉट तब लिखेंगे बी इंग वाप का थर्ड फॉर्म प्लस अदर वोर्ड्स प्लस बाई एंग इन इन दे लास्ट वी यूज सब्जेक्ट जैस राधा वॉज नॉट राइटिंग लेटर माल यह सेंटेस है राधा वॉज नॉट राइटिंग लेटर और इसे आप पैस्वी में चेंज करना चाहते हैं तो अब्जेट है और लेटर पहले लाएंगे और लेटर लिख दी आपने और लेटर इसके साथ लगाएंगे वॉज फिर चुकिन नॉट भी है तो नॉट लगा दीजिए आएंजी लगाया थे हां बीइंग लगेगा बीइंग और राइट का थार्ड फॉर्म रिटिंग और लेटर वॉज नॉट बीइंग रिटिन बाई राधा एक बार फिर सरी क लेट करते हैं पास्ट कंटिनुवस की हम बात कर रहे हैं पास्ट कंटिनुवस Past continuous में जो negative sentence होगा उसका structure होता है subject plus was were not ing form of form object other words और इसका passive बनाते है तो बनता है object plus was were not being third form of form of other words by and subject Radha was not writing a letter बनेगा a letter was not being written by Radha बनेगा बनेगा बनाते है